हे गाइस, तो आज के इस वीडियो में हम लोग चलेंगे और होस्ट गेटर पे हम लोग सब सॉरी होस्टिंगर पे हम लोग क्या करेंगे, Subdomain बनाएंगे। और Subdomain बना करके हम लोग क्या करेंगे, उसमें जो है WordPress को इंस्टॉल करेंगे। पिछली वीडियोस में हमने देखा था कि Subdomain क्या होता है, Subdomain का हम लोग क्यों यूज करते हैं, Subdomain को यूज करके हम लोग कितने प्रकार के वेबसाइट को बना सकते हैं, या फिर Subdomain जो है सो यूज करके हम ब्लॉग कैसे बनाते हैं। तो इस वीडियोज में हम लोग जो है सो Subdomain पे क्या करेंगे, WordPress को इंस्टॉल करेंगे। तो चलते हैं, सबसे पहले हमें जिस भी वेबसाइट के ऊपर Subdomain बनाना है उस वेबसाइट को पहले हम टारगेट कर लेते हैं। तो हम अपने वेबसाइट वाले सेक्शन में आ जाएंगे होस्ट, होस्टिंगर के। यहाँ पे मेरे पास बहुत सारा वेबसाइट है, बट हमें जो बनाना है वो है हिंदी फॉरेस्ट डॉट कॉम। इस पे हम चले जाते हैं क्योंकि ये एक पहले से ब्लॉग साइट है हिंदी का। तो हम क्या करेंगे, इस पे जो है इंग्लिश का एक जो है अलग से जो है सो हम लोग साइट बनाएंगे Subdomain क्रिएट करके। तो चलते हैं, सबसे पहले इस वेबसाइट को हम खोल के आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे इस डोमेन को हम कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे हम इसको सॉरी तो जो है यहाँ से कॉपी करेंगे और इसको भी हम कट कर देते हैं और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देते हैं। कॉपी क्यों नहीं हो रहा ये, कॉपी पेस्ट। एक बार हम देख लेते हैं कि वेबसाइट हमारा जो अभी जिसका हम Subdomain बनाना है उस वेबसाइट अभी ओपन कैसा हो रहा है, इसमें क्या क्या कंटेंट पड़े हुए हैं। तो आपको ये दिख रहा होगा यहाँ पे सारा कंटेंट इसमें हिंदी में डला हुआ है, बट इसी डोमेन पे हम क्या चाहते हैं कि इंग्लिश में हमारा जो है ब्लॉग बने। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से जो है सो अपने डोमेन वाले सेक्शन में आ जाएंगे। तो देखिए डोमेन वाले सेक्शन में आएंगे तो यहाँ पे है Subdomain का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे देखिए आ गया Subdomain का ऑप्शन, यहाँ दे रहा है Subdomain का, और आपका मेन डोमेन जो है ये है। तो इसमें हम क्या करेंगे, इंग्लिश नाम से जो है E N G L I S H English. अब क्या करेंगे, यहाँ पे हम एक कस्टम कस्टम फोल्डर्स भी बनाएंगे। जैसे कि हमारा जितना भी साइट है वो क्या है कि public underscore H T M L के अंदर जो है एक फोल्डर होगा, मतलब public underscore H T M L के अंदर हमारा सारा फाइल जो है पड़ा होगा। बट Subdomain क्या है, ये किसी पर्टिकुलर एक जो है फोल्डर के अंदर जो है हमें रखना होगा, ताकि हम वहां पे सारा जो है आपको अपने डेटा को जो है वहां पे डाल करके फिर उसको हम उस डोमेन को हम एक्सेस करेंगे। तो यहाँ से कस्टम फोल्डर पे हम यहाँ पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद फोल्डर का हम नाम भी दे देंगे, public underscore H T M L के अंदर हमारा फोल्डर कौन सा होना चाहिए, तो यहाँ पे इंग्लिश, उसके बाद ये जो है dot Hindi forest dot com, इसको हम कर लेंगे। तो यहाँ पे क्लिक पे हम लोग क्या करेंगे, आ, कर देंगे। Document root can not valid characters बता रहा है यहाँ पे। Subdomain अगर हम यहाँ से ब्लॉग ही ले लेते हैं, custom folder blog dot Hindi forest dot com.
यहाँ पे बार बार एक पॉपअप मैसेज दे रहा है। एक बार फिर से हम चलते हैं English custom folder use public underscore H T M L slash, मतलब ये खुद ही फोल्डर उठा लेगा। Subdomain ऑलरेडी होस्टेड है इस नाम से, तो ठीक है, हम क्या करते हैं अलग से बना लेते हैं custom folder use public underscore directory और ब्लॉक कर देते हैं। देखते हैं हमारा Subdomain क्रिएट होता है या नहीं होता है। तो हमारा Subdomain जो है क्रिएट हो चुका है। पहले वाले केस में क्यों नहीं हो रहा था, क्योंकि पहले से हमने क्या किया है, Subdomain जो है शायद बना रखा है। तो नीचे अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो पहले से है हमारे पास ये बना हुआ। अगर हम इसको डिलीट कर दें Subdomain को और फिर से हम जाएं और इंग्लिश वाले इस पे हम बनाना चाहें तो एक बार आपको हम फिर से दिखा देते हैं डिलीट करके, तो हमारा जो है ये डिलीट हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, फिर से एक और जो है Subdomain क्रिएट करेंगे इंग्लिश वाले पे, English dot Hindi forest dot com use, मतलब जो है कस्टम हम क्या करेंगे इंग्लिश लेंगे यहाँ से, हो सकता है सेम जो हमारा Subdomain है, ठीक है। यहाँ पे देखिए हमारा Subdomain जो है क्रिएट सक्सेसफुली हो चुका है। तो हमें यहाँ पे कस्टम फोल्डर भी लेना पड़ता है ताकि हमारा जितना भी फाइल है हम उसको किसी पर्टिकुलर एक फोल्डर में रख करके वहां से हम उसको क्या कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, अब हमें बैक आना पड़ेगा। देखिए नीचे स्क्रॉल करेंगे तो हमारे पास दो अभी जो है सो Subdomain क्रिएट है। एक तो ब्लॉग है blog dot Hindi forest dot com, एक है English dot Hindi forest dot com. अब हम आएंगे Hosting वाले सेक्शन में, वेबसाइट में आ जाते हैं, फिर से उस डोमेन को ओपन कर लेते हैं जिसका हम लोगों ने अभी Subdomain बनाया है। नीचे स्क्रॉल करेंगे और अब हम चलेंगे फाइल मैनेजर में। यहाँ से फाइल मैनेजर को हम लोग ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद जो है हम लोग जहाँ से हम सारे अपने फाइल को एक्सेस कर सकें, देखिए यहाँ पे access file of Hindi forest dot com, हम इस पर क्लिक करेंगे और हमारा जो है फाइल मैनेजर ओपन हो जाएगा, जहाँ से हम किस public underscore H T M L के जितने भी फाइल्स है उसको एक्सेस करेंगे। इसको हम लोग ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पे एक डिफॉल्ट में फोल्डर बन के आ गया है English dot Hindi forest dot com, ठीक है। आ, अभी जो हमने ब्लॉग बनाया था, ब्लॉग के लिए हमने पर्टिकुलर किसी फोल्डर को टारगेट नहीं किया था, जिसकी वजह से वो क्या है कि अभी जो है वो नहीं दिख रहा है, मतलब उसका फोल्डर यहाँ पे नहीं दिख रहा है। बट हमारे केस में क्या था, जब हमने English dot Hindi forest dot com बनाया था तो उस केस में क्या किया था हमने जो है एक पर्टिकुलर जो है सो वो बनाया था, फोल्डर बनाया था। अब हम यहाँ पर चलेंगे।
और हम देखेंगे अब हम क्या करेंगे, इस पर्टिकुलर फोल्डर में क्या करेंगे, WordPress इंस्टॉल करेंगे। तो सबसे पहले हम WordPress की साइट पर आते हैं, word P R E double S WordPress. देखिए ये इसका ऑफिशियल साइट है, sorry WordPress dot O R G होना चाहिए, ये है WordPress dot O R G, ये इसका ऑफिशियल साइट है। आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर जो है आपको सबसे पहले क्या करना है, WordPress डाउनलोड कर लेना है अपने इसके लिए, ठीक है। ये WordPress जो है आपको क्या करना है, डाउनलोड करना है। तो हमारे केस में क्या है, हमने पहले से डाउनलोड कर रखा है, या फिर इस पर क्लिक कर दीजिएगा तो ऑटोमेटिक ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। देखिए आ गया होगा डाउनलोडिंग का ऑप्शन यहाँ पे, देखिए ये हो रहा है डाउनलोड, आई थिंक हो भी गया है। तो ये है, इसको अभी हम पॉज कर देते हैं क्योंकि हमने पहले से इसको डाउनलोड कर रखा है। अब हम क्या करेंगे, उस जो भी फाइल को हमने डाउनलोड किया है WordPress के ऑफिशियल साइट से, उसको क्या करेंगे, अपने सर्वर पे अपलोड करेंगे बैकएंड में। अब यहाँ जाएंगे। अच्छा, अब इससे पहले हम आपको चीज और करके दिखा देते हैं। जैसे ये हमारा English dot Hindi first dot com है, ये हमारा Subdomain जैसे ही हमने क्रिएट किया है। अब इसको हम लोग क्या करेंगे, एक बार ओपन करके देखेंगे, कॉपी करेंगे और यहाँ से इसको ओपन कर लेंगे। हमारे पास कुछ जो है देखिए यहाँ पे होस्टिंगर का डिफॉल्ट में जो दिया हुआ है वो दिख रहा है। जैसे कि अगर हम फाइल मैनेजर में जाए यहाँ पे public_html में, और यहाँ पे हम जो अपना Subdomain का मेरा फोल्डर है इसको मैं ओपन करें तो यहाँ पे देखिए default dot P H P, ये एक, एक जो है फाइल बना हुआ है, तो उस फाइल के अंदर जो है ये सारी चीजें मेंशन है, तो ये हमें दिख रहा है। अब हम क्या करेंगे, इसको जैसे अगर हम एडिट करके हटा देंगे सारी चीजों को, सारा कंटेंट को यहाँ से हटा देंगे और यहाँ पे हम बस ओनली हाई कर देंगे, तो हमारे पास ये भी जो है चेंज हो जाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पे हाई आ गया। तो हम, अब हमारा जो है ये फाइल मतलब ये हमारा जो है Subdomain रेडी है वेबसाइट को लाइव करने के लिए। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको सबसे पहले default dot P H P वाले सेक्शन को हम यहाँ से इसको डिलीट कर देंगे। डिलीट करने का तो हम यहाँ से क्या करेंगे, अपलोड करेंगे। फोल्डर में जाएंगे, सॉरी फोल्डर नहीं, फाइल में जाना है हमें, फाइल में जाना है और यहाँ से हमें डाउनलोड वाले फाइल पे जाकर के WordPress 6.1 को क्या करना है, अपलोड कर देना है। तो देखिए ये हमारा फाइल जो है अपलोड होना स्टार्ट हो गया है। तो जब तक ये अपलोड हो रहा है तब तक हम लोग वेट कर लेते हैं। तो देखिए हमारा फाइल जो है क्या हो गया, अब अपलोड हो गया है। जो WordPress हमने डाउनलोड किया था वो क्या है कि अब हमारे सर्वर पे अपलोड हो गया। अब इसके अंदर हमारा क्या है, इस जिप फोल्डर के अंदर हमारा क्या है, जितना भी WordPress का फाइल है वो इसके अंदर पड़ा हुआ है। अब इसको हम क्या करेंगे, एग्जैक्ट करेंगे। एग्जैक्ट करेंगे तो यहाँ पे हमें ये फोल्डर का नाम मांग रहा है कि भाई किस फोल्डर के अंदर आप जो है इसको एग्जैक्ट करना चाहते हैं। तो हम नाम कुछ भी दे देंगे, एक्स वाई जेड जो भी आपको देना है दे दीजिएगा। हमारे केस में यहाँ पे हम हाई दे देते हैं, ठीक है। अब इसको हम एग्जैक्ट कर देते हैं तो हमारा फोल्डर जितना भी इसके अंदर जो फाइल्स है वो क्या होगा, हाई के अंदर आ गया। अब हाई के अंदर क्या है, WordPress एक जो है फोल्डर बना, उसके अंदर हमारा सारा फाइल है। अब जो हमारा ये Subdomain है इसको अगर हम ओपन करेंगे, जैसे यहाँ पे अगर हम इसको ओपन करेंगे तो अभी देखिए 403 आ रहा है, मतलब इसके अंदर कुछ नहीं है। बट जैसे ही अगर हम स्लैश करके हाई लगा देंगे यहाँ से, तो एक फाइल को हम एक्सेस कर सकते हैं।
देखिए हाई भी लगाएं तो यहाँ पे 403 आ गया, क्योंकि हाई के अंदर भी कुछ नहीं है। अगर यहाँ से हम जाए public_html में आ जाते हैं, english.hindi1st.com में आ जाते हैं। अब हमारा इसको, इसका हमें अब कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि हम यहाँ पे इसको एग्जैक्ट कर चुके हैं, हमारा सारा फाइल जो है आ चुका है यहाँ पे। तो हम क्या करेंगे, आप WordPress वाले इस जिप फोल्डर, इस जिप फाइल को हम क्या करेंगे, यहाँ से डिलीट कर देंगे। अब डिलीट करने के बाद देखिए हमारा हाई है, हाई के अंदर भी हमने कुछ नहीं डाल रखा है। अगर यहीं पे हम index.php डाल दे तो यहाँ पे न्यू फोल्डर बना करके अगर हम इंडेक्स डॉट अगर PHP या फिर HTML डाल दे तो हमारा फिर से क्या होगा, यहाँ से अगर हम हाई कर दें और इसको हम सेव कर दें, देखिए यहाँ पे 403 आ रहा है, वो I think नहीं आना चाहिए। यहाँ से ये सेव कर देते हैं, अगर इसको सेव हो गया, अगर यहाँ से हम रिफ्रेश करें, ये हो क्यों नहीं रहा, इंडेक्स डॉट, और यहाँ से हम इसको एडिट करें, इसके अंदर हाई, और यहाँ से सेव कर दे इसको। अभी किसी कारणवश नहीं आ रहा है। अगर इसके आगे हम फिर से WordPress लगाते हैं यहाँ पे, देखिए word P R E double S, तो हम क्या कर सकते हैं, अपने WordPress के फाइल को एक्सेस कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे आ गया, क्यों? क्योंकि हमारा WordPress का जितना फाइल पड़ा हुआ है वो पहले हाई के अंदर एक फोल्डर बना हुआ है WordPress, WordPress के अंदर हमारा सारा फाइल पड़ा हुआ है। तब हम क्या करेंगे, यहाँ से अब जो है हाई के अंदर जाएंगे, हम WordPress के अंदर जाएंगे, इस सबको सेलेक्ट ऑल करेंगे, कंट्रोल ए प्रेस करके सेलेक्ट ऑल करेंगे और राइट क्लिक करेंगे, यहाँ से मूव फाइल में कर देंगे। मूव फाइल में जैसे ही जाएंगे यहाँ से इस पे हमको क्लिक करना है थ्री डॉट पे। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे WordPress आ गया। तो हम एक काम करते हैं, यहाँ से English Hindi first dot com slash hi, एक सेकंड हम इसको मूव करेंगे। मूव करने के लिए हम यहाँ से इसमें आ जाएंगे और इसके अंदर जो हम इसको पहले मूव कर देते हैं इस सबको, ठीक है, कैंसिल। अगर फिर से हम आए हाई के अंदर, तब हमारा सारा देखिए हमारा जितना भी फाइल है वो क्या हो गया, अब हाई के अंदर मूव हो गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से एक बार फिर से हम जो है अब इस हाई को खोलेंगे। देखिए हमारे, हम जैसे ही हाई को खोले तो हमारे सामने क्या हुआ, अब जो है पहले क्या था WordPress के, पहले हम हाई के बाद क्या कर रहे थे, WordPress लगा रहे थे, क्योंकि हमारा सारा फाइल जो है WordPress में था। अब WordPress को हम खोलेंगे तो यहाँ से 403 आ गया, क्योंकि जितना भी फाइल WordPress के अंदर था फोल्डर के अंदर वो बाहर आ चुका है, WordPress के अंदर अब कुछ नहीं है। तो अब हम चलेंगे बैक। अब इस जैसे इस हाई को हम ओपन कर रहे हैं, पहले हम सबसे पहले इस index.php को इसको हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं, ठीक है। डिलीट करने के बाद हम सारे फोल्डर को सेलेक्ट ऑल करेंगे, और WordPress को डिसलेक्ट कर देंगे, फिर इसको मूव वाले ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ से जो है एक बार हम यहाँ मूव कर देंगे इसको। अब हमारा जितना भी है फोल्डर वो कहाँ आ गया है, English dot Hindi forest dot com पे। अब हम यहाँ पे जाएंगे, अब हमने Subdomain को खोलेंगे तो हमारा WordPress का जितना भी वो है वो खुल गया। अब ये खुलने के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, WordPress को इंस्टॉल करेंगे। तो यहाँ पर हम पहले लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेंगे, जितना भी लैंग्वेज है। अगर आपको जिस भी लैंग्वेज में अपने वेबसाइट को बनाना है उस लैंग्वेज को आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है और कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अब देखिए यहाँ पे मेन आता है, यहाँ पे डेटाबेस नेम है, डेटाबेस यूजर नेम है, डेटाबेस पासवर्ड है, डेटाबेस होस्ट है, ठीक है। अब जैसे हम लेट्स गो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पहले हमें डेटाबेस नाम पूछेगा, data name, database user name पूछेगा, डेटाबेस पासवर्ड पूछेगा। तब हम चलेंगे यहाँ से होस्टिंगर के पैनल पे और यहाँ से हम चलेंगे अपने डैशबोर्ड पे, हिंदी फर्स्ट वाले इस पे आ जाते हैं और यहाँ से हम डेटाबेस क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे जाएंगे और हम यहाँ पे डेटाबेस सर्च कर लेंगे, या फिर आप डेटा सॉरी MySQL database, देखिए अब यहाँ जाएंगे और सबसे पहले हम क्या करेंगे, डेटाबेस क्रिएट करेंगे। डेटाबेस नेम है तो हम यहाँ पे इंग्लिश नाम डाल, इंग्लिश नाम से हमें क्या करेंगे, डेटाबेस क्रिएट कर देंगे। और यूजर नेम हम क्या करेंगे, देखिए WordPress क्या है कि वो डेटाबेस जो है सो कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम है। WordPress में जितना भी डेटा होता है वो क्या होता है, सर, मतलब डेटा WordPress में जितना भी कंटेंट होता है वो डेटाबेस में जाके सेव होता है। तो इसीलिए आपको डेटाबेस बनाना मैंडेटरी होता है। बगैर डेटाबेस के आप जो है WordPress को एक्सेस किसी भी हाल में नहीं कर सकते हैं, क्योंकि WordPress डेटाबेस पे ही चलता है, तो आपको डेटाबेस बनाना ही पड़ेगा। तो आप जैसे ही यहाँ पे डेटाबेस बनाएंगे, और डेटाबेस को बनाने के लिए डेटाबेस क्या है कि किसी की ना किसी यूजर के थ्रू जो है सो उसको ऑपरेट किया जाता है। तो जैसे ही आप डेटाबेस बनाएंगे उसके साथ साथ क्या है कि आपको डेटाबेस यूजर यूजर भी बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम सबसे पहले डेटाबेस बना लेंगे। डेटाबेस बनाने के बाद हम क्या करेंगे, डेटाबेस यूजर नेम बनाएंगे। तो यहाँ पे E N G L I English और क्या करेंगे यूजर, और नीचे पासवर्ड में हम रैंडमली कुछ भी डाल देंगे और यहाँ से हम क्रिएट पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद हमारा क्या हुआ, डेटाबेस क्रिएट हो चुका है सक्सेसफुली, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हमारे पास आ गया डेटाबेस यूजर और यहाँ पे क्रिएट कब हमने किया था वो आ गया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ये डेटाबेस का मेरा नाम है, यहाँ से इसको हम कॉपी करेंगे और यहाँ पे जाएंगे, लेट्स गो पे क्लिक करेंगे और डेटाबेस नाम हम यहाँ से इसको डाल देंगे। वैसे ही हमारा डेटाबेस जो है सो देखिए डेटाबेस यूजर, डेटाबेस यूजर हम यहाँ से कॉपी करेंगे और डेटाबेस यूजर हम डाल देंगे। और अभी जो हमने पासवर्ड बनाया था user at the rate one two three four five, ये हम डाल देंगे। डेटाबेस होस्ट आप लोकल होस्ट ही रहने देना, केवल प्रीफिक्स डब्ल्यू पी ही रहने देना अंडरस्कोर। यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देना। जैसे ही सबमिट पे आप क्लिक करोगे तो रन द installation आ जाएगा। देखिए ये तो पार्ट हो गया आपको होस्टिंगर का, बट गोडैडी का क्या है, गोडैडी का थोड़ा सा अलग है। वहां पे आपको डेटाबेस यूजर और डेटाबेस बनाने के बाद दोनों को मैप करना पड़ता है, सारा आपको जो है प्रिविलेज देना पड़ता है डेटाबेस को, मतलब यूजर को देना पड़ता है कि आप डेटाबेस के हर एक चीज को जो है मतलब ऑपरेट कर सके। बट यहाँ पे होस्टिंगर में जो है ये चीजें नहीं मांगता है। आप डेटाबेस क्रिएट करें, database user ID password create कर लिया, बस डेट सेट हो गया, सारा प्रिविलेज दिया अंदर में आपको बाय डिफॉल्ट दे देता है। तो इसलिए आप कंफ्यूज मत होना, क्योंकि होस्टिंगर जो है थोड़ा सा एडवांस लेवल का वो Hosting है और इसके जो कुछ कुछ फंक्शंस है वो क्या है कि आप जो अगर गोडैडी से आप कंपेयर करोगे तो उससे थोड़ा सा अलग है, थोड़ा सा अलग है, थोड़ा सा डिफरेंट है। तो इस वजह से अब हम चलेंगे यहाँ पे रन द installation पे क्लिक कर देंगे। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पे वही चीज पूछ रहा है हमसे कि आपका साइट का टाइटल क्या होना चाहिए, यूजर नेम क्या होना चाहिए। जब आप एडमिन पैनल को एक्सेस करोगे, WordPress को अगर आपने यूज किया होगा या फिर कभी आपने देखा होगा किसी को WordPress यूज करते हुए, तो वहाँ पे क्या है कि आपको एडमिन पैनल खोलने के लिए वहाँ पे यूजर आईडी और पासवर्ड देना पड़ता है। तो वो यूजर आईडी और पासवर्ड मुझे देना है। जैसे मेरे केस में है, अगर मान लो मैं हिंदी फॉरेस्ट को ही एक बार आपको दिखा दूं ओपन करके, तो हम चलेंगे यहाँ से हिंदी फॉरेस्ट को ओपन करेंगे और यहाँ से हम इसके आगे डब्ल्यू पी एडमिन, तो हमारा क्या हो गया जो है वो एडमिन पैनल खुल गया। अब यहाँ से क्या कर सकते हैं, अपने साइट को मैनेज कर सकते हैं। यहाँ से हम पोस्ट, पेज जो भी है, कमेंट या फिर स्टोरी जो भी हम चाहें लगा सकते हैं या फिर हटा सकते हैं। तो उसी प्रकार से इस एडमिन पैनल को खोलने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जो आईडी और पासवर्ड देना पड़ेगा। सबसे पहले आप साइट टाइटल दे दें, तो हम अभी E N G L I S H English दे देते हैं। यूजर नेम में हम कुछ भी दे देते हैं, यूजर, और पासवर्ड में हम user at the rate one two three four five. और देखिए ये एक वीक पासवर्ड है, तो यहाँ पे आपको कंफर्म पे आपको टिक लगाना है कि हमारा जो पासवर्ड है वो वीक है। आप योर ईमेल है, ईमेल में अगर आप जो भी ईमेल देना चाहोगे आप वो दे सकते हो। बाय डिफॉल्ट जो भी आपके पास ईमेल है आप उसका यूज कर सकते हो या फिर छोड़ भी सकते हो इसको। इंस्टॉल WordPress पे आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। तो you must provide an email. देखिए ईमेल जो है आपको प्रोवाइड करना ही पड़ेगा किसी भी हाल में, क्योंकि ईमेल मैंडेटरी फील्ड है। यहाँ पे दे दिया इसने पॉपअप मैसेज, क्यों? क्योंकि अगर आप बाई चांस अगर आप अपने वेबसाइट का पासवर्ड भूल जाते हो या फिर इस एडमिन पैनल का, तो उस केस में क्या होगा कि आपको जो है यहाँ पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा रीसेट करने में पासवर्ड। तो इस पर्पज से भी शायद आपको ईमेल देना बहुत ही मस्ट कर दिया इन्होंने। यहाँ भी बाय डिफॉल्ट हम आ, कुछ भी डाल देंगे, जो मेरे पास इतने सारे ईमेल्स पड़े हुए हैं आ, ये डाल देंगे।
ठीक है, और हम यहाँ से इंस्टॉल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। सर्च विजिबिलिटी आप बाय डिफॉल्ट रहने देना, इसको मत छेड़छाड़ करना, आ, वैसे ही रहने देना। अब Login वाला सेक्शन हमारा जो है आ गया है। अब जैसे ही हम Login वाले सेक्शन पे जाएंगे तो हम अपना यूआईडी और पासवर्ड डाल करके हम क्या कर सकते हैं, देखिए जो हमने अभी यूजर बनाया था और पासवर्ड बनाया था, इसको हम यहाँ से Login करेंगे और हमारा जो है वेबसाइट खुलना स्टार्ट हो जाएगा। तो हमने देखा Subdomain पे कैसे हम लोग जो है WordPress को इंस्टॉल करते हैं, कंप्लीट प्रोसेस देखा हमने कैसे हम लोग जो है Subdomain क्रिएट करते हैं। Subdomain क्रिएट करने के बाद हम लोग कैसे पर्टिकुलर एक फोल्डर बनाएंगे Subdomain के लिए, ताकि जो है सो हम उस पर्टिकुलर फोल्डर में क्या कर सकते हैं, सारा फाइल को रख के अपने Subdomain को एक्सेस कर सकते हैं। अब हम यहाँ से अपने साइट के लिए कुछ भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ से English dot Hindi forest dot com यही साइट है, और जो मेन साइट है हमारा, और हम उसको भी ओपन कर लेते हैं। देखिए यहाँ से हिंदी फॉरेस्ट डॉट कॉम और ये जो है English dot Hindi forest dot com, तो ये है, ठीक है। ऐसे करके आप अपने जो है वेबसाइट के लिए या फिर अपने मेन डोमेन के लिए Subdomain जो है बना सकते हैं। तो थैंक यू गाइस, प्लीज अगर वीडियोज आपको अच्छी लगती है तो प्लीज वीडियोस को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और जो है सो कमेंट में बताना कि आपको वीडियोस कैसा लग रहा है। अगर अच्छा लग रहा है तो प्लीज आप जो है कमेंट करना कि नेक्स्ट वीडियोज हम किस पे बनाएं आपके लिए। Thank you, thank you for watching.